हेलो तो स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं आज के लिए जो हमारा मैच रहेगा किस किस के बीच में, एक तरफ रहेगी शारजा वॉरियर, दूसरी तरफ रहने वाली गल्फ जायंट। मैच खेला जाएगा Dubai International Cricket स्टेडियम पर। तो यहाँ पर कैसे कुछ स्टैट्स है आज के लिए, और पिछले काफ़ी दिनों में ना, दो तीन दिनों में लगातार मैचेस इस ग्राउंड पर हो रहे हैं, बट सबका अलग अलग एक मैच जो है निकल कर आ रहा है, कहीं पर विकेट ज़्यादा, कहीं पर रन ज़्यादा बन जाते हैं। तो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में कि कैसे आज का मैच हो सकता है, यहाँ पर कौन से आपके लिए बॉलर्स और बैट्समैन अच्छे हो सकते हैं और कैसे दोनों टीम आज के लिए परफॉर्म करेगी, टीम अपनी स्मॉल की कैसे बनाएंगे, सब चीज़ें डिस्कस करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा आपको आखिर तक देखना है, आखिर तक देखो सब इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ है फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोस है वो बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से जाके जल्दी से ज्वाइन कर लो। सभी अपडेट्स है, गिव अवेज है, वो वहाँ पर आपके लिए आते रहते हैं। बाकी बात करते हैं देखो अपने मैच की। मैच की बात करें, शारजा वॉरियर्स अभी तक कुछ ज़्यादा खास परफॉर्मेंस ये दे नहीं पाए, टेबल स्टैंडिंग में बहुत नीचे है। और वहीं पर अगर Gulf Giants की बात की जाए, लगातार ये मैचेस विन करते हुए आ रहे हैं और अभी टेबल टॉपर्स ये बने हुए हैं। बाकी Dubai International Cricket स्टेडियम पर ये जो मैच है खेला जाएगा। भाई यहाँ के अगर स्टैट्स की बात करूँ तो पिछले कुछ जो मैचेस हुए हैं वो एकदम चेज टीम करने वाली विन करे जा रही है, मतलब जो भी टीम चेज करती है वो यहाँ पर विन कर जाती है। अभी तक वैसा सिनेरियो रहा है। बाकी अगर ओवरऑल आप स्टैट्स देखते हो इस ग्राउंड के तो 112 मैचेस 43 जीते बैटिंग फर्स्ट ने, 68 यहाँ पर जीते बैटिंग सेकंड ने। एवरेज स्कोर वैसे तो 156 है, बट अगर आप पिछले चार मैचेस देखते हो, ठीक है, जो एक हुआ था यहाँ पर 16 जनवरी को जिसमें कि 182 का स्कोर बन गया था, गल्फ ने बड़ी आसानी से चेज किया 19 ओवर्स में 5 विकेट पेसर 5 विकेट स्पिनर के, ठीक है। उसके बाद में 18 जनवरी को मैच हुआ जो बिल्कुल एक लो स्कोरिंग हो गया। वैसे अबू धाबी की टीम से हम कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते कि वो एकदम लो स्कोरिंग अभी तक खेल रहे हैं, ज़्यादा स्कोर वो बना नहीं पाए। तो 133 इन्होंने बनाया था, चेज हो गया बड़ी आसानी से, 4 विकेट पेसर के थे, 6 विकेट थे स्पिनर से। उसके बाद में मैच आते हैं दो और, इनमें बिल्कुल ही अलग कहानी बदल जाती है। यहाँ देखते हो 21 जनवरी को दिल्ली दुबई कैपिटल, सॉरी दिल्ली नहीं दुबई कैपिटल जो है 177 इन्होंने बनाए, शारजा वॉरियर्स ने ये टारगेट को चेज कर दिया, ठीक है, और 7 विकेट थे पेसर्स के, स्पिनर्स को कोई विकेट नहीं मिला, जबकि इससे पहले जो दो मैचेस हुए इसमें 5-5 6-6 विकेट स्पिनर्स के थे, ठीक है। उसके बाद में 22 जनवरी को मैच हुआ, डेजर्ट वाइपर्स ने 195 बनाए, गल्फ ने भाई चेज कर दिया 19.3 ओवर्स में 196 बना कर, ठीक है, और 7 विकेट पेसर के और 2 विकेट यहाँ से स्पिनर्स के। तो 4 दिन और 4 अलग मैच आपको यहाँ पर देखने को मिले हैं, जिसमें 2 मैचेस ऐसे रहे जिसमें भाई स्पिनर्स ने विकेट बढ़िया से निकाले और उसके बाद में जैसे जैसे पिच यूज़ होती गई वैसे वैसे स्पिनर को मदद बढ़नी चाहिए थी, बट यहाँ स्पिनर के विकेट जो है बिल्कुल बंद हो गए आगे के 2 मैचेस में। बाकी आज के लिए मैं सजेस्ट वैसे करूँगा नहीं कि आप बिल्कुल स्पिनर्स को छोड़ दो, बट यस लेके ज़रूर चलना, बट बहुत ज़्यादा मत रखना या फिर बहुत ज़्यादा डिपेंड मत होना स्पिनर्स के ऊपर कि आज के लिए एकदम तोड़फोड़ मचा जाएंगे, ठीक है। बाकी रन ज़्यादा बनने की यहाँ से उम्मीद पूरी रहेगी क्योंकि दोनों टीम की बैटिंग जो है वो काफ़ी ठीक है।
और अगर पिछले चार मैचेस की बात करें तो पेसर्स के विकेट आपको पता है बहुत ज़्यादा रहे हैं। पहली इनिंग में चौबीस विकेट गिरे हैं, दूसरी इनिंग में सत्रह विकेट्स है और स्पिनर्स अपने दोनों इनिंग में अभी तक बराबर देखने को मिले हैं। उसके बाद में आते हैं प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी यहाँ से गल्फ जायंट्स के और उनकी तरफ से आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर्स जो है वो कौन से निकल कर आ जाते हैं। प्लेइंग इलेवन की बात करूँ, जेम्स विंस रहेंगे, रेहान अहमद देख लो अब जैसा पहले एक मैच में हाइप किया था सबने वैसे ही उतना ही खराब परफॉर्मेंस अगले दो मैचेस में रहा। यहाँ तक कि जो कल मैच खेला ना इन्होंने, आ, कल या परसों खेला था इन्होंने दुबई के ग्राउंड पर, जहाँ पर भाई 52 रन पड़े इनको चार ओवर में, ठीक है। हालांकि बॉलर ख़राब नहीं है, बॉलर डेफिनेटली अच्छा है, अगर हल्की सी भी स्पिन मिलती है ना तो बहुत ज़्यादा बढ़िया बॉलिंग करता है और वो यहाँ तीन विकेट देकर मिला भी था। बट एज अ बैट्समैन लोग सब पिक कर रहे थे कि रेहान अहमद आया है और बैटिंग करेगा और सौ मार देगा, वैसा नहीं है। वैसा तो मैं आपको पहले मैच से मना करता आ रहा हूँ। तो रेहान अहमद रखना है तो रख लेना, देखो मेरा ऐसा तो मैं बोलूँगा ड्रॉप भी कर सकता है, वैसा सीन है रेहान अहमद का, क्योंकि पिछले दो मैच में स्पिनर्स को विकेट उतने नहीं मिल पाए और पिछले मैच में तो बहुत ही ज़्यादा लाइन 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 खराब कर दी थी रेहान की, चार ओवर में फिफ्टी टू पड़े थे। क्योंकि उसका बाद विंस और बेंटन की बात करें, दोनों कर रहे हैं ओपनिंग। अब बेंटन में बिल्कुल एक हिट और मिस टाइप वाला बैट्समैन है, ठीक है, एक डबल एस स्वॉर्ड है कि भाई ले लो तो दिक्कत और ना लो तो दिक्कत। टॉम बेंटन का वैसा है, बट जहाँ तक मेरे को लगता है इस मैच में दूसरे प्लेयर्स के लिए आप जो है टॉम बेंटन के ऊपर एक हटाने का रिस्क यहाँ से ले सकते हो, बट ग्रैंड लीग में अगर ट्राई करना हो तो बिल्कुल करना, और एज अ सी वी सी करना ग्रैंड लीग में तो टॉम बेंटन को ना, और स्मॉल लीग में लेना एक थोड़ा सा रिस्क ज़रूर रहेगा। उसके पहले मैच में वैसे भी तीन पर आउट हो गए थे, और आप पिछली इनिंग देखोगे या तो कुछ नहीं बनाया या फिर बहुत बढ़िया जो है यहाँ से स्कोर जो है करके यहाँ से दिखा दिया टॉम बेंटन का वैसे। उसके बाद में विंस की बात करें, लगातार अच्छा कर रहे हैं विंस, बिग बैश में भी अच्छा खेल कर आए थे, बिल्कुल लेना, और सी वी सी अगर ट्राई करना हो तो कर सकते हो, क्योंकि अभी तक दो मैचेस खेले, तीन खेले, सॉरी तीन चार मैचेस खेले जिसमें ना अच्छी इनिंग इन्होंने खेली है, eighty three seventy six, last में जरूर चार रन पर आउट हो गए थे। उसके बाद में क्रिसलिन रहेंगे, ये भी अपनी जो फॉर्म है उसको एकदम कंटिन्यू कर रहे हैं, बिग बैश से जैसा खेल कर आ रहे थे वैसा यहाँ पर आकर इन्होंने सेवेंटी वन बनाए और ओपनिंग फेल होने के बावजूद पिछले मैच में जो Gulf Giants की टीम है वो विन कर गई थी, वन नाइन्टी का स्कोर चेज कर दिया था। रेहान अहमद की बात करें, चार नंबर पर इनको शिफ्ट किया गया क्योंकि टॉम बेंटन आ गए ओपन करने, इस वजह से। और देखो बॉलिंग से कुछ किया नहीं, बैटिंग से हो सकता है आज के लिए भी एक दस बारह रन आपको देखने को मिल जाए, बट जो मेरे को लगता है इनका बैटिंग ऑर्डर अभी और नीचे जाने वाला है। उसके बाद में इधर से हेटमायर रहेंगे, हेटमायर की बैटिंग आ जाती है भाई क्योंकि तीन चार विकेट गिर जाते हैं, इस वजह से हेटमायर की बैटिंग आ जाती है, और हेटमायर की बैटिंग आते ही कमाल कर रहे हैं दोनों मैचेस में, एक में थर्टी सेवन बना दिया बड़ी तेजी के साथ में बनाए थे, पिछले मैच में बना दिए सत्तर, एक मैच विनिंग नोक इन्होंने खेल कर दिखाई थी। डेफिनेटली लेकर आ, लेकर चल सकते हो अगर आपको टीम में रखना है तो, क्योंकि बैटिंग आ जाएगी और इसको दस बॉल भी मिली तो आजकल ऐसा चल रहा है कि दस बॉल में तीस चालीस रन भी बना देगा। उसके बाद में इधर से आता है डेविड वीस। डेविड वीस को एज एन ऑलराउंडर ही अभी के लिए ट्राई कर सकते हो। बाकी बैटिंग से इन्होंने अभी तक तीन चार मैचेस में सिर्फ एक में ही ऐसा है कि बाईस रन बनाए हैं, बाकी सब में विकेट्स ये काफ़ी सही जो है निकाल रहा है, मतलब एक एक विकेट तो इनकी तरफ से आ ही रहा है, बीच में एक मैच ऐसा भी था जिसमें तीन विकेट ले गए थे।
उसके बाद में इधर से आयन अफजल खान को इन्होंने सिर्फ एक यूएई कोटा के लिए रख रखा है कि हाँ उनकी तरफ से एक लोकल प्लेयर रखना है तो रखा हुआ है, इससे ना बैटिंग करा रहे हैं बॉलिंग भाई की आ नहीं रही है, ठीक है। तो दोनों ही काम नहीं हो पा रहे हैं इनसे। बाकी उसके बाद में लियम डोसन है। अब देखो हुआ क्या है, दो मैचेस आपको बताता हूँ जो इनके अलग अलग रहे। दो मैचेस में हुआ क्या, एक में तो लियम डोसन को बॉलिंग मिली ही नहीं, प्रॉपर पांच बॉलर यूज किए गए, जॉर्डन ग्लीसन, इधर से डेविड वीस और उसके बाद में इधर से संचित शर्मा एंड रेहान अहमद, ठीक है। पांच बॉलर यूज हुए जिन्होंने विकेट्स निकाले। उससे अगले मैच में क्या हुआ, उससे अगले मैच में रेहान अहमद, डोसन, जॉर्डन, ग्लीसन और उसके बाद में वीस, इनको यूज़ किया गया। संचित शर्मा से सिर्फ एक ओवर डलवाया गया। तो ये इनकी टीम में अभी के लिए चल रहा है, या तो ये डोसन को यूज़ कर रहे हैं या फिर किसी और जैसे संचित शर्मा हुए या फिर डेविड वीस हुए, इनको यूज़ कर लेते हैं। प्रॉपर छः बॉलर ये ढंग से यूज़ नहीं कर रहे हैं, जिससे कि दो दो ओवर करा दिए भाई फिफ्थ या सिक्स बॉलर से, बाकी के चार ओवर पूरे चार चार करा गए, तो वैसा सीन के इसमें चल नहीं पा रहा है। ये या तो पाँच ही बॉलर यूज़ करते हैं और छठे को एकदम भूल ही जाते हैं, जैसे डोसन को एक मैच में भूल गए, एक में संचित शर्मा को, तो वैसा रहा। तो डोसन जहाँ तक है इस वजह से मैं थोड़ा सा रिस्की पिक में डालूंगा इधर से। और वैसे भी आप Rehan Ahmed as a spinner ले ही रहे हो तो डोसन लेने की इतनी ज़रूरत पड़नी नहीं चाहिए। उसके बाद में इधर से Chris Jordan, Gleeson I think important होने चाहिए। क्रिस जॉर्डन लगातार अभी अच्छा करता हुआ आ रहा है, ठीक है। और ग्लीसन की बात की जाए तो भाई ये शुरुआती ओवर में जो है तीनों चारों मैचेस में इन्होंने अब तक विकेट जो है वो निकाले हैं, तो इस वजह से ग्लीसन को मैं इंपॉर्टेंट मान रहा हूँ। सामने वाली टीम की ओपनिंग जल्दी टूट रही है इस वजह से, ठीक है। तो ये दोनों प्लेयर मैं बोलूँगा आपके लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं। थर्ड वन इज आप रेहान अहमद ले सकते हो, फोर्थ आप यहाँ से वीस की तरफ जा सकते हो, और बाकी विंस और अलिन तो आपकी टीम में मस्ट होने ही वाले हैं। संचित शर्मा हुए या फिर जो यहाँ से टॉम बेंटन हुए, उनको आप ग्रैंड लीग में सी वी सी जो है ट्राई कर सकते हो। अब संचित शर्मा के पास में उतनी पेस नहीं है, बहुत ही ज़्यादा ऐसा है ना कि धीरे डालते हैं, 120 के अराउंड ये स्पीड से डालते हैं, और बस इनके पास में एक कैपेबिलिटी के थोड़ी स्विंग करा लेते हैं शुरुआती ओवर्स में। आपने देखा होगा संदीप शर्मा को आईपीएल में तो वैसा कुछ ये बॉलर है, आ, उसके पास फिर भी थोड़ी स्पीड है, इनके पास में बिल्कुल भी नहीं है। उसके बाद में आते हैं इनके बेंच प्लेयर्स के ऊपर। गल्फ जायंट्स की बेंच प्लेयर की बात करें, ओली पोप है, ज़्यादा कुछ खास कर नहीं पाए थे तो टीम से बाहर हुए। उसके बाद में गेरार्ड इरास्मस ने चलो फिर भी ठीक किया था, एक में 52 बनाए, एक में बनाए थे तीन, बाकी इनको भी बाहर बैठा दिया गया। हो सकता है टॉम बेंटन की जगह पर ले आए, बट एज अ विकेट कीपर भी तो चाहिए ना किसी प्लेयर को, तो फिर आई थिंक वही खेलेंगे। उसके बाद में इधर से रिजवान है जो कभी कभार अच्छा खेल लेते हैं, बाकी उतने ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं है। बात की जाए इधर से काइस अहमद की, अब अगर रेहान अहमद लगातार फेल होने लगा तो फिर ये काइस अहमद को मौका यहाँ से ज़रूर देंगे, ये चीज़ पक्की है। और Qais Ahmad leg break bowler है, रेहान अहमद की तरह ही, और अच्छा कर सकते हैं डेफिनेटली एक दो विकेट के साथ में। उसके बाद में Dominic Drakes left arm pacer, अब जगह बनेगी नहीं मेरे ख्याल से डोमिनिक ड्रेक्स की जो टीम में ना, बाकी अगर खेलते हैं तो उतने बेहतर तो नहीं है, बट हाँ एक विकेट आई थिंक लेकर जा सकते हैं। उसके बाद में इधर से जैमी ओवरटन रहेंगे, ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर लेते हैं। आ, बाकी अभी के लिए तो मेरे को देखो कोई भी स्लॉट यहाँ पर खाली दिख नहीं रहा कि जहाँ पर जैमी ओवरटन वगैरह या कोई भी आ सकता है। हो सकता है जैमी ओवरटन लियम डोसन की जगह पर आए, बट डोसन ने जब जब मौका मिला, जब जब उन्होंने बॉलिंग कराई है, उन्होंने बैटिंग से भी और बॉलिंग से दोनों से कंट्रीब्यूट यहाँ पर किया है। और अभी टीम विनिंग उसमें चल रही है, विनिंग स्ट्रीक पर, तो चेंज करने की उम्मीद जो है थोड़ी कम ही रहेगी इनकी पूरी ही टीम में। बाकी टॉम हेल्म है, ये भी अच्छी बॉलिंग कर लेते हैं, विकेट वगैरह निकाल सकते हैं अगर खेलते हैं तो।
और ये इनके पास में लेफ्ट हैंड बैट्समैन रहेंगे चिदम्बरम। अब मौके की बात इनसे ज़्यादा नहीं करें तो अच्छा है, बाकी खेलने के चांस इनकी कमी है। उसके बाद में बात करते हैं शारजा वॉरियर्स की। अब देखो कार्डमोर को इन्होंने ओपन दी और भाई ने एक मैच में 55 बना दिए, एक मैच में बना दिए 106, ज़बरदस्त कर रहा है ओपनिंग ओपनिंग करते हुए। थोड़ी सी बैटिंग टाइप पिच भी है, रन भी बनते हैं यहाँ पर, तो विंस और कार्डमोर एक अच्छे सीवीसी ऑप्शन आपके लिए इस मैच में हो सकते हैं। गुरबाज स्टार्ट तो करता है, मतलब ऐसा है कि 15-20 रन तक तो पहुंच रहा है, बट उतनी बड़ी इनिंग ये नहीं खेल पा रहे। तो लेने को तो मैं सजेस्ट करूंगा, ड्रॉप करने को तो मैं इनको बोलूंगा नहीं कि आप हटा दो टीम से, टीम में तो रख लो, बट एज अ सीवीसी जो अभी तक कर रहे थे वो थोड़ा सा रिस्की बनेगा आज के लिए करना। उसके बाद में डेविड मलन है, जैसा नाम वैसा काम अभी तक डेविड मलन का रहा नहीं है। पूरे चार मैचेस में जीरो, अट्ठारह, चौदह, नौ ऐसा ही इनका स्कोर अभी तक देखने को मिला है। तो आ, किसी और को रख लो एटलीस्ट डेविड मलन की जगह पर, एक थोड़े ठीक पॉइंट आपको कोई दूसरा प्लेयर जो है मलन की जगह पर देकर जा सकता है। बाकी रिस्क लेना है तो बिल्कुल लो। मोइन अली बॉलिंग कर नहीं रहे और बैटिंग से कुछ खास अभी तक कर नहीं पा रहे। बैटिंग से फॉर्म थोड़ी ख़राब ही लग रही है। बॉलिंग जब इन्होंने कराई थी तो सिर्फ एक एक ओवर की कराई थी और पिछले जो दो मैचेस रहे उसमें इन्होंने बॉलिंग डाली ही नहीं है। तो सिर्फ परसेंटेज देखकर पिक मत करो, अगर रिस्क लेना है मोइन अली के ऊपर तो मैं बोलूँगा ड्रॉप करके चल सकते हो, एक रिस्क मोइन अली के ऊपर आप यहाँ से ले सकते हो, ठीक है। उसके बाद में इधर से आते हैं जो डेनली। जो डेनली चौथे पांचवें नंबर पर आकर अभी तक ठीक कर रहे हैं, थर्टी सिक्स हुआ, चार रन, उनतीस रन, ठीक कर आ, मतलब सही से रन वगैरह बनाते हुए आ रहे हैं। मोहम्मद नबी की बात की जाए, इनसे किसी मैच में बॉलिंग कराई जाती है, किसी में नहीं कराई जाती है, बस एक ये दिक्कत है मेरे को इनको लेने में। अदरवाइज भाई मैं बिल्कुल सजेस्ट करता हूँ कि नबी को आप ले सकते हो। नबी इस ग्राउंड पर बॉलिंग करता है तो विकेट निकालता है, खेलता है तो भाई रन बनाता है। दोनों चीज़ें नबी की यहाँ पर इस ग्राउंड पर, इस पर्टिकुलर ग्राउंड पर ज़्यादा बढ़िया है। उसके बाद में इधर से आते हैं नूर अहमद, एक्सपीरियंस की कमी, दोनों मैचेस से विकेट लेस जा चुके हैं। क्रिस वोक्स लगातार अच्छा कर रहे हैं, पिछले मैच में थोड़े ज़्यादा हो सकते थे इनके विकेट, बट अनफॉर्चुनेटली दो तीन कैच ड्रॉप कर दिए क्रिस वोक्स की बॉलिंग पर, जिससे दो ही विकेट मिल पाए, बट बॉलिंग एज यूजुअल बढ़िया कर रहा है। एक मैच तो बैटिंग से भी ठीक कर गया था, अगर बैटिंग आ जाती है तो रन वगैरह बनाने की उम्मीद है इनसे। जुनैद सिद्दीक एक मैच गए विकेटलेस, बाकी उससे पहले आपको ये लगातार विकेट वगैरह लेते हुए जो है यहाँ से दिख रहे हैं। हालांकि मार जरूर पड़ती है सिद्दीक को, आ, ऐसा नहीं है कि इकोनॉमी इनका कम होता है, मार जरूर पड़ती है, इकोनॉमी के दो चार पॉइंट आपको कम ये करा सकता है, बट I think एक विकेट ही आज के लिए ले सकता है। बाकी उसके बाद में जवादुल्ला रहेंगे, बॉलिंग बढ़िया थी जवादुल्ला की, मैंने पर्सनली देखी लाइव में कि भाई जवादुल्ला बॉलिंग ज़बरदस्त कर रहा था, बट विकेट नहीं मिल पाया इनको भी, और जीरो विकेट के साथ में रन भी थोड़े पड़े। उसके बाद में आते हैं नवीन उल हक, राइट आर्म मीडियम, पिछले मैच में तो दो विकेट ले गए थे, उससे पहले लगातार ये जो है विकेटलेस यहाँ से जा रहे थे। अब पूरी पूरी बॉलिंग की बात की जाए तो I think Chris Woakes हुए, सिद्दीक हुए, जवादुल्ला हुए, नवीन उल हक हुए, ये आपको पूरी बॉलिंग यहाँ से कराते हुए दिख सकते हैं। मतलब चार बॉलर फिफ्थ में होगा क्या कि नूर अहमद और I think नबी यहाँ से बॉलिंग कराते हुए आपको दिखेंगे, दोनों बॉलर्स मिलकर चार ओवर डालते हुए, ठीक है। उसके बाद में आ जाते हैं अभी शारजा वॉरियर्स के जो हमारे बेंच प्लेयर्स हैं, तो उसमें कौन कौन है, उसमें लुइस है, दो बार जीरो करने के बाद में लुइस को किया गया बाहर। उसके बाद में बिलाल, उसके बाद में देखो बिलाल खान आता है जिसका इस ग्राउंड पर भी रिकॉर्ड अच्छा है और अगर देखा जाए ना ओवरऑल तो भी काफ़ी सही बॉलर है और पर्टिकुलरली भाई इस ग्राउंड पर खेलते हुए उसको विकेट मिले हैं जब जब खेला है ना, मतलब इंटरनेशनल मैचेस खेले थे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप या आई थिंक सितंबर के आसपास, तो उसमें इनको विकेट ज़रूर मिले थे, जैसे देख भी सकते हो। बाकी उसके अलावा इधर से बात की क्रिस बेंजामिन की, मौका तो दिया गया था शुरू में बट कुछ ज़्यादा खास ही कर नहीं पाया, बैटिंग भी नहीं आई थी तो हटा ही दिया गया। बाकी मार्क डयाल आई थिंक किसी ना किसी मैच में इनको आगे मौका ज़रूर मिलेगा, आज के लिए थोड़े कम ही चांसेस है। बाकी राइट आर्म ऑफ ब्रेक ये है, बैट्समैन भी ठीक है और वेस्ट इंडीज़ के डोमेस्टिक में काफ़ी सही इन्होंने काम किया हुआ है। बाकी उसके बाद में अलीशान शराफू आते हैं। अब देखो शराफू की बात की जाए, एक मैच में खिलाया गया इनको, मात्र इन्होंने रन बनाए दो। अब उसके अलावा इन्होंने पहले भी कुछ नहीं किया हुआ है तो टीम से इनको कर दिया गया अगले ही मैच में बाहर। उसके बाद में आते हैं मेयप्पन, इनको भी दो मैच में खिलाया गया, एक मैच में तो सिर्फ एक और डलवाया गया, दूसरे मैच में इनको मिले विकेट नहीं, ठीक है, जीरो विकेट मिले थे, तो कुछ इनसे ज़्यादा उम्मीदें हैं नहीं, बाकी खिलाने के चांस कम ही रहेंगे। अब हाँ, पोल वोल्टर एक ऑप्शन इधर से ज़रूर बनते हैं। पोल वोल्टर ट्वेंटी एट विकेटलेस रहे थे, उससे पहले thirty four, fifty eight, forty nine, fifty eight में काफ़ी अच्छा सही काम इन्होंने कर रखा था। बाकी बैटिंग में अगर आते हैं तो हिटिंग ज़रूर कर लेते हैं ये, और अगर बॉलिंग की बात की जाए तो हाँ उसमें भी थोड़ी बहुत उम्मीदें इनसे ज़रूर रहती है कि ये निकाल कर दिखा दे एक दो विकेट। बाकी बहुत कम पेस के साथ में डालते हैं, मतलब ये भी वो एक सौ बीस, एक सौ पंद्रह की पेस के आसपास ही बॉलिंग डालते हुए दिखता है। बाकी बैटिंग से आठवें नंबर पर आएगा अगर खेलता है तो, बट रन बना सकता है, ठीक है, अगर बैटिंग आ गई तो, क्योंकि जब खेला था तो अट्ठाईस बना दिए तो चौदह बॉल में। उसके बाद में स्टोइनिस तो खेलेंगे नहीं ये अभी स्टार्स के साथ में। अब आ जाते हैं अपने वेन्यू स्टैट्स के ऊपर कि भाई वेन्यू में रन कौन कौन बनाया था, तो उसमें सबसे ऊपर आपको नाम दिखता है अभी के लिए तो डेविड मलन है, बाकी ज़्यादा रन तो यहाँ से नबी के है। पंद्रह मैचेस में तीन सौ सात बनाए डेविड मलन ने, मात्र एवरेज है इक्कीस का, और उसी के अकॉर्डिंग ये परफॉर्मेंस भी कर रहे हैं अभी तक, ज़्यादा कुछ खास ही कर नहीं पाए। नबी की बात करें तो सोलह मैच में तीन सौ दस इन्होंने बनाए हैं, एवरेज है थर्टी फोर का। विंस की बात की जाए तेरह मैच में टू नाइन्टी एट एवरेज है इधर से ट्वेंटी फोर का। अब देखो विंस ने दो मैचेस खेले इस ग्राउंड पर, एक में आपको पता है कि उन्होंने 83 बना दिए थे, एक मैच में इन्होंने बनाए हैं मात्र चार रन जो उन्होंने पिछला खेला था वो वाला। उसके बाद में इधर से डेनली आते हैं, ग्यारह मैच में 275, 30 का एवरेज इनका रहा है, दोनों मैच खेले और दोनों में 30-35 के आसपास रन इन्होंने बना दिए जब भी आ, मौका मिला है इस ग्राउंड पर भी खेलने का। उसके बाद में इधर से इरासमस है, आठ मैच में 260 रन के साथ में खेले थे तो 52 इन्होंने बनाए थे इस ग्राउंड पर। तो ये हो जाती है आज के लिए बैटिंग सेक्शन, जो वेन्यूज़ आपको प्लेयर्स अच्छे दिखते हैं, जिसमें एक तो विंस डेफिनेटली अच्छा कर रहा है, दो खेले और एक बढ़िया किया है, एक अभी ख़राब किया, फॉर्म भी अच्छी चल रही है तो बिल्कुल लेना चाहिए। उसके बाद में एक रिस्क डेनली के ऊपर आप ले सकते हो अगर लेना चाहो तो, बट दिक्कत ये है कि थोड़ा नीचे आता है बैटिंग में।
बॉलिंग सेक्शन की बात की जाए, जैसे मैंने बोला कि नबी बैटिंग से भी यहाँ पर खेलता है और बॉलिंग से भी अच्छा करता है, तो तेईस इनिंग में बाईस विकेट नबी की है। उसके बाद में इधर से क्रिस जॉर्डन है सत्रह मैच में इक्कीस विकेट के साथ में और बिलाल खान चार मैच में दस विकेट के साथ में आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। अब आ जाते हैं टीम के ऊपर, बट टीम से पहले आपके लिए गिव अवे का क्वेश्चन भी रहेगा, वो क्या रहने वाला है। तो गिव अवे का क्वेश्चन आज के लिए कुछ ऐसा है कि विंस हमारे जो रहेंगे, ठीक है, Vince plus Tom Kohler Cadmore, ठीक है, Vince plus Tom Kohler Cadmore के रन्स बताने आपको टोटल आज के लिए कितने रहने वाले, तो फटाफट से बता देना कमेंट सेक्शन में। बाकी विनर्स वगैरह आएंगे इंस्टाग्राम के ऊपर, तो at the rate teams for in Instagram के यूजर नेम है, वहाँ पर फॉलो भी कर लेना, आ, क्योंकि विनर्स वहीं देखने को मिलेंगे आपको। बाकी कमेंट को एडिट मत करना, ये सबसे बड़ी गलती करते लोग कि कमेंट करके एडिट कर देते तो फिर डिस्क्वालीफाई आप हो जाओगे। बात करते हैं देखो टीम के विकेट कीपर में हमने रखा है गुरबाज को, बेंटन को मिस किया। बैटिंग सेक्शन से लिन है, विंस है, हेटमायर है, टॉम कोलर कार्डमोर है। अब अगर चाहो तो हेटमायर की जगह पर आप किसी और के साथ में जा सकते हो, जैसे एक ऑप्शन आपके पास में कौन है, डेविड मलन का यहाँ पर आ जाता है। उसके बाद में ऑलराउंडर सेक्शन में नबी है, वीस है, उसके बाद में मोइन अली रहेंगे। बॉलिंग सेक्शन में वोक्स को रखा है, जॉर्डन है और यहाँ से रेहान अहमद है। अब मेरे को ग्लीसन को मिस करना पड़ा, अगर आप चाहो आप ग्लीसन को लेना तो नबी की जगह पर I think एक ऑप्शन है आपके पास में, अगर आप रिचार्ड ग्लीसन के साथ में जाना चाहो तो। तो ये तो हो जाती है आज के लिए टीम एंड सब चीज़ें। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए, कैप्टन हमने किया है इनफॉर्म बैट्समैन विंस को, वाइस कैप्टन हम गए हैं कोलर कार्डमोर के साथ में, क्योंकि देखो बैटिंग पिच है, अब कुछ अनप्रडिक्टेबल हो जाए वो बात अलग है, अदरवाइज दोनों मैचेस जो रहे उसमें रन तो बने और ये दोनों बैट्समैन अभी के लिए अच्छी फॉर्म में भी है, अच्छे शॉट्स खेल रहे हैं, ऐसा नहीं है कि भाई कैच ड्रॉप हो रही है तो रन बना रहे, बढ़िया खेल रहे हैं, तो इसी वजह से सी वी सी मैंने किया है इनको। बाकी चाहो ना तो एक ऑप्शन आपके पास में वोक्स का है, बट नई बॉल से आज विकेट निकालने के चांस थोड़े से कम है वोक्स के, इस वजह से मैंने उनको वी सी ट्राई नहीं किया। बाकी आप करना चाहो तो कर सकते हो, एज अ सेफ ऑप्शन जरूर रहेंगे। बाकी ये तो हो जाती है टीम एंड सब चीज़ें। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना, ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है वो आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में, सभी अपडेट्स वगैरह आपके लिए वहीं है, गिव अवेज वगैरह भी आपके लिए वहीं पर आते रहते हो, तो बिल्कुल मिस नहीं करनी है वो चीज़, जल्दी से जाकर ज्वाइन कर लो। एंड ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।